कोरोना ने बढ़ाई शिहाब की चिंता। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि shihab chittur का सफर रुका हुआ है। शिहाब के साथ कई दिक्कतें आ रही हैं। आप जानते हैं कि शिहाब की लाइव लोकेशन कहाँ है और उनकी समस्याओं के बारे में आज हम आपको बताएंगे। shihab chittur जिन्होंने अपना सफर सात महीने पहले शुरू किया था और तब वो ये नहीं जानते थे कि उनके सफर में इतना समय लग जाएगा। उन्होंने निकलने से पहले अपनी पूरी तैयारी कर ली थी। शिहाब ने निकलने से पहले पूरी जानकारी हासिल कर ली थी। उन्होंने पता किया कि उन्हें किन देशों से होकर गुजरना पड़ेगा। उसके लिए उन्होंने सारे डॉक्यूमेंट्स बनवाए और फिर दूतावास जाकर बात करी थी। उन्होंने अपने सफर के बारे में उन लोगों से चर्चा करी और उन्होंने बताया कि वो किन देशों से होकर hajj करेंगे। फिर उन्होंने हर जगह के वीजा की बात करी और सभी देश का वीजा उन्हें मिल गया था। लेकिन यहाँ पर उन्हें पाकिस्तान के दूतावास ने ये भरोसा दिलाया कि जब वो बाघा बॉर्डर पर पहुंचेंगे तब उन्हें वीजा दे दिया जाएगा। और जब शिहाब भाई अपने भारत का एरिया कवर करके बाघा बॉर्डर पहुंचे तो उन्हें वीजा देने से इनकार कर दिया गया। पाकिस्तान ने अपनी सिक्योरिटी का हवाला देकर उन्हें मना कर दिया। वो hajj यात्रा के लिए पैदल निकले हैं। अब तीन महीने से उनका सफर रुका हुआ है। शिहाब की पूरी टीम ने उनसे बात करने की कोशिश करी लेकिन वो नहीं माने। इस वजह से पाकिस्तान की जनता भी उनसे नाराज हो गई थी। उन्होंने अपनी सरकार के खिलाफ प्रदर्शन भी किया था। उनका कहना था कि शिहाब भाई नेक काम के लिए जा रहे हैं तो उन्हें वीजा दे दिया जाना चाहिए, वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। और अगर अभी उन्हें वीजा मिल गया होता तो अभी तक पाकिस्तान क्रॉस करके दूसरे देश पहुंच गए होते। शिहाब का जब से सफर रुका हुआ है तो तब से आफिया किड्स स्कूल में रह रहे हैं। वहां के ऑनर जुनेद भाई उनका पूरा ध्यान रख रहे हैं। उनके रहने और उनके खाने का इंतजाम वही करते हैं। वो शिहाब भाई के साथ हर जगह जाते हैं और जैसा कि हम जानते हैं कि शिहाब भाई हर जगह पैदल ही जाते हैं तो उनके साथ जुनेद भाई भी पैदल ही जाते हैं। उन्होंने यही कहा कि जब तक वो अपनी hajj यात्रा पूरी नहीं करेंगे तब तक वो जहां भी जाएंगे पैदल ही जाएंगे। इसलिए उनका पूरा पेपर वर्क उनकी टीम ने ही संभाला है। वो रोज पंजाब एक्सप्लोर करने के लिए जाते हैं और वो एक दिन में आठ से दस किलोमीटर पैदल ही चलते हैं, जिससे कि उनकी प्रैक्टिस होती रहेगी। शिहाब से मिलने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। लोग उनका स्वागत भी करते हैं। कुछ लोग इनके साथ पैदल भी चलते हैं। अभी कुछ समय पहले ही दो लोग उनसे यू के से मिलने आए थे। अब तो विदेश से भी लोग उनसे मिलने आ रहे हैं। सभी धर्म के लोग उनसे मिलना चाहते हैं और लोग घंटों तक उनका इंतजार करते हैं। सभी लोग उनकी एक झलक देखने के लिए खड़े रहते हैं। अभी एक न्यूज आ रही थी कि शिहाब को खुफिया तरीके से पाकिस्तान भेज दिया गया है और किसी को बताया नहीं गया है। शिहाब पाकिस्तान पहुंच चुके हैं और किसी को अपडेट नहीं दी गई है और उन्होंने पचास से सौ किलोमीटर का सफर भी तय कर लिया है। उनकी सिक्योरिटी के चलते उन्हें अचानक से पाकिस्तान भेज दिया गया, लेकिन यहाँ पर हम आपको बता दें कि ऐसा कुछ भी नहीं है। वो अभी भी भारत में है और वो पाकिस्तान नहीं गए हैं। और यहाँ पर अगर शिहाब अपना सफर शुरू करेंगे तो वो जरूर बताएंगे, क्योंकि सभी लोग उनके सफर शुरू होने का इंतजार कर रहे हैं और कहा जा रहा है कि उनके सफर का अब कोई भी कवरेज नहीं दिया जाएगा, इसलिए ऐसा कुछ भी नहीं है। उनकी हर अपडेट दी जाएगी और वो ऐसे नहीं जाएंगे। कहा जा रहा है कि अब ना तो रिकमेंडेशन लेटर की प्रॉब्लम है और ना ही वीजा की, उन्हें दोनों ही मिल गए हैं। अब यहाँ पर उन्हें बस कोई तारीख नहीं मिल पा रही है। बस एक बार उन्हें तारीख मिल जाए तो वो अपना सफर शुरू कर सकेंगे। अभी कुछ समय पहले शाही इमाम साहब ने भी बताया था कि शिहाब का पेपर वर्क पूरा हो चुका है और वो बहुत जल्दी ही अपना सफर शुरू कर लेंगे। वो दिसंबर के आखिर तक अपना सफर शुरू करेंगे। उन्होंने लोगों से ये भी बोला है कि फेक न्यूज ना फैलाएं और ऐसी झूठी न्यूज से लोग बहुत ज्यादा दुखी हो जाते हैं। शिहाब अपनी hajj यात्रा जरूर पूरी करेंगे, वो कहीं भी वापस नहीं जा रहे हैं और वो अपनी यात्रा पैदल ही करेंगे, ना कि प्लेन से। जैसे कि हम जानते हैं कि शिहाब अपनी यात्रा में काफी लेट हो चुके हैं, तो यहाँ पर सवाल ये भी खड़ा हुआ है कि वो दो हज़ार तेईस तक अपनी hajj यात्रा पूरी कर पाएंगे या नहीं, क्योंकि अब उनके पास समय थोड़ा कम है और अगर उनका सफर अभी शुरू हो जाएगा तो वो पहुंच भी सकते हैं, क्योंकि अभी उनके पास hajj के लिए सात महीना बाकी है। अगर शिहाब यहाँ पर अच्छी स्पीड से चलते हैं तो वो जरूर hajj की यात्रा पूरी कर पाएंगे। इसलिए हम सब उनके लिए दुआ कर रहे हैं और वो दुआ जरूर कबूल होगी। वो इतने अच्छे काम के लिए जा रहे हैं तो अल्लाह उन्हें जरूर रास्ता दिखाएगा। और शिहाब की हिम्मत और हौसला इतना ज्यादा है कि उनका सफर जरूर पूरा हो सकता है। लेकिन अब शिहाब के लिए एक और बड़ी चिंता सामने आ गई है। अभी तो उन्हें पाकिस्तान जाने की तारीख भी नहीं मिली है और अब यहाँ पर कोरोना जैसी बीमारी फिर से फैल रही है। अभी चाइना की हालत तो बहुत ही खराब है और बहुत सारे केसेस सामने आ रहे हैं और ये चाइना से फैलकर और भी देशों में हो रहा है। अब सभी जानते हैं कि इससे पहले कोरोना जैसी बीमारी ने पूरी दुनिया का क्या हाल कर दिया था और पता नहीं कितने लोगों की मौत हो गई थी और इस बीमारी ने दो साल तक कितना कहर मचाया था। जैसे कि हम जानते हैं कि जब कोरोना जैसी बीमारी फैलती है तो हम किसी अन्य देश में नहीं जा सकते हैं और अब शिहाब भाई के लिए सबसे बड़ी समस्या है कि वो किसी अन्य देश में कैसे जाएंगे। और जब पहले कोरोना हुआ था तब देशों में लॉकडाउन लग गया था। शायद अभी भी ऐसा कुछ हो सकता है, क्योंकि पहले तो हमें इस बीमारी के बारे में पता ही नहीं था, लेकिन अभी हम सब जानते हैं। तो यहाँ पर देश के नागरिकों की सिक्योरिटी बहुत जरूरी है और वो देश के लोगों को बीमार नहीं होने दे सकते। और अगर लॉकडाउन लगा तो शिहाब भाई अपनी hajj यात्रा कैसे पूरी करेंगे? वैसे भी अभी से सख्ती हो गई है और बाहर जाने की फ्लाइट्स पर रोक लगा दी गई है। अब कोरोना के होते तो hajj यात्रा पूरी नहीं हो पाएगी और शिहाब के लिए बहुत ही बड़ी चिंता का विषय है। अब शिहाब भाई यहाँ पर क्या फैसला लेंगे, क्योंकि उन्हें तो hajj करना ही है और कोरोना के चलते क्या उन्हें इजाजत मिल पाएगी किसी अन्य देश में जाने की? अब ये तो वक्त ही बताएगा कि शिहाब अपना सफर कब पूरा कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं कि shihab chittur अपना सफर जल्दी ही पूरा करें और हम सब उनके लिए दुआ कर सकते हैं कि उनका सफर जल्दी से जल्दी पूरा हो जाए और उनके रास्ते में कोई भी दिक्कत ना आए और वो ऐसे ही फिट रहे। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इसलिए प्लीज इसे लाइक करें और हाँ, जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and thanks for watching.
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।